यूटूब दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है यह तो आप सभी जानते हैं कि आज से कुछ साल पहले यूटूब का इस्तमाल मनोरंजन और टाइम पास के लिए ही करते थे लेकिन आज कल यूटूब को प्रोफेशनल बिजनस के रूप में यूज किया जाता है अगर आपके पास भी कोई एविलिटी है जिसे शो करके या टीच करके आप दूसरों को अपनी और आकशित कर सकते हैं तो आप भी यूटूब से काफी असानी से पैसे कमा सकते हैं साथ ही जब आप यह जान लेते हैं कि यूटूब से पैसे कैसे कमाई जाते हैं तब आपका नेक्ट स्टैप होता है कि यूटूब चैनल क्रियेट करना फाइनली जब आपका यूटूब चैनल बन जाता है तो आपके मन में एक ही सवाल आता है कि आप अपने वीडियो पर व्यूज कैसे ला सकते हैं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि आप अपने वीडियो पर व्यूज कैसे ला सकते हैं सबसे पहले आप वीडियो पर टॉपिक सर्च करें मान लो आपका टॉपिक है हाउ टू मेक टी तो यह आपको पता होना चाहिए कि यह गूगल और यूटूब सर्च इंजन में होता है या नहीं उसके लिए आप अपना कीवर्ड यूटूब सर्च बॉक्स में रखें और दे अचलाइथ जेस्ट में और भी कीवर्ड को रहे हैं ओंसे आप अंनिसे ऐसे काफिर यूटूब यूजर्स को आप सकते हैं अब आता है वीडियो बनाने का व्यूट मैंने से पहले आप अपने टौपिक यूटूब की वीडियोउज को देखแ look आप denk लें जिस से आप अप बनाना शु dragging बीडियो कम से कम पांच मिनट होने चाहिए पांच मिनट से कम वाली वीडियो को काफ़ी चोटी और लएसी इनफोर मेशन वाणी हावकिजा Smith आप कोछिछ करें कि आपकीवीडियो में जादे से जादा इंफोर्मेशन हो ब्लॉग वर्प पोस्ट ज्यादा वर्ट्स की होनी चाहिए उसी तरह यूटूब की वीडियो भी ज्यादा होनी चाहिए यूटूब सर्च इंजन में रैंक होने के चांस ज्यादा होते हैं जिसे ज्यादे से ज्यादा व्यूज आते हैं वीडियो के लास्ट में Like, Subscribe, Share का मैसेज़ दें जब आप हर वीडियो के लास्ट में Like, Subscribe और Share करने को कहते हैं तो इससेे users को अलट कर दिया जाता है नहीं तो कई बार यूज़ट बहुली भी जातے है जब आप बार बार Like, Subscribe, Share करने के लिए बोलते हैं तो इससे ज़्यादा फर्क पड़ता है याद रहें कि यूटूब का एल्गोरितम आपकी वीडियो किस टॉपिक पर है यह के वल तीम चीजों से ही पता लगा सकते हैं टाइटल डिस्करप्शन एंड टैंक्स इसलिए आपका जो भी सब्जैक नेम या कीवर्ड है उसे ध्या यूटूब का एल्गोरितम आपकी वीडियो यूजर्स तक पहुंचाएगा जब मशीन समझ पाएगी कि आखिर आपकी वीडियो किस टॉपिक पर है और जो यूजर्स सर्च कर रहा है उसे यह वीडियो देनी चाहिए या नहीं जब आपकी वीडियो बन जाती है तब उस का नाम भी वही रखे जो आपका कीवर्ड है जैसे आपका टॉपिक है तो आप फाइल का नाम भी यहीं रखे यह सबसे ज्यादा इंपोटेंट पार्ट है जब आप वीडियो को यूटूब पर अपलोड कर देते हैं तब आपका कीवर्ड टैटल में होना जरूरी होता है नहीं तो यूजर्स को पता ही नहीं होगा कि आपकी वीडियो किस टॉपिक पर है साथ ही आपकी वीडियो पर डिस्क्रप्शन भी थोड़ा बड़ा होना चाहिए पहले ही बहुत कम लोग डिस्क्रप्शन पढ़ते हैं लेकिन वाकिय में यह यूटूब में रैंक होने के लिए काफी हैल्प फुल माना जाता है डिस्क्रप्शन में स्टार्टिंग की कुछ लाइने रखें जिससे यूटूब सर्च इंजन को यह समझने में हैल्प मिलेगी कि आपकी वीडियो आखिर किस टॉपिक पर बनाई गई है यूटूब वीडियो पर टैग काफी हैल्प टी ती रेसिपी दस से जादा टैग नहीं होना चाहिए वरना कहलाएगा हिट पब्लिस एंट पर मुद अब अपनी वीडियो को पॉब्लिक बटन पर क्लिक कर दें इसके बाद अपनी वीडियो को शोशल मीडिया पर भी शेर कर दें जब आपकी वीडियो लोगों द्वार YouTube पर सपथार्व सबसे उपर आता है जो व्यूस बढ़ाता है Google search engine में भी वीडियोज शो हो जाती है और दूसरी प्रपूलर वीडियो में as the related उन्हें और चितना अच्छा उसकि तरह होता है से जादा से मतलब होता है कि आप Лगों पूरी देख रहे हैं या नहीं पेच में छोड़ रहे हैं या नहीं स्व encouraged लाइप कम आ रहे हैं या नहीं लोग आपकी वीडियो को अपने पोस्ट में भी शेर कर रहे हैं तो दोस्तों यह था जिसमें आप अपने यूटूब वीडियो के लिए इंक्रेज कर सकते हैं इससे रैंक कर सकते हैं और एक बार जब आपकी वीडियो अच्छी रैंक हो जाती है तो ओटोमेटिक वीडियो लोगों तक पहुंचने लगती है और व्यूज भी खुद आने लगते हैं और दिन पर कमाई भी बढ़ने लगती है